Hello dear students, welcome to your six class. यह आपकी हिंदी की बुक जिसका नेम है हिंदी सुरभि। इसका चैप्टर नंबर सेकंड नादान दोस्त आपको मैं करा चुकी थी, जिसके आपका लास्ट एक्टिविटी बाकी था, यानी कि ये आपका जो वीडियो है इस चैप्टर के लिए लास्ट होगा। इसमें आपको सारी एक्सरसाइज करा दी थी मैंने, ब्लैंक वगैरह भरवा दिए थे और क्वेश्चन आंसर्स भी हो गए थे हमारे। आज देखिए ये पेज नंबर सिक्सटीन है, इस पर आपको एक पाठांश दिया हुआ है। पाठांश का मतलब होता है पाठ में से ही कोई पैराग्राफ निकाल के आपको दे देते हैं और फिर उसको पढ़ना है हमें और उसके अकॉर्डिंग जो भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनका आंसर देना है। नीचे दिए गए पाठांश को पढ़िए और पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। किवाड़ केशव ने खोला था, लेकिन श्यामा ने माँ से यह बात नहीं कही। उसे डर लगा कि भैया पीट जाएँगे। केशव दिल में कांप रहा था कि कहीं श्यामा कह न दे। अंडे न दिखाए थे, इससे अब श्याम पर विश्वास नहीं था। श्यामा सिर्फ मोहब्बत के मारे चुप थी या इस कसूर में हिस्सेदार होने की वजह से, इसका फैसला नहीं किया जा सकता। शायद दोनों बातें थी। माँ ने दोनों को डांट डपट कर फिर कमरे में बंद कर दिया और आप धीरे धीरे उन्हें पंखा झलने लगी। आप यानी उनकी माँ। अभी सिर्फ दो बजे थे, बाहर तेज लू चल रही थी। अब की दोनों बच्चों को नींद आ गई थी। चार बजे यकायक श्यामा की नींद खुली। किवाड़ खुले हुए थे। वह दौड़ती हुई कार्निश के पास आई और ऊपर की तरफ ताकने लगी। टोकरी का पता न था। संयोग से उसकी नज़र नीचे गई और वह उल्टे पांव दौड़ती हुई कमरे में जाकर जोर से बोली, भैया अंडे तो नीचे पड़े हैं, बच्चे उड़ गए। तो ये आपको पाठ में से ही दिया हुआ है, ये हमने पढ़ लिया है। अब इसके क्वेश्चन आंसर देखिए नीचे क्या है। क्वेश्चन वन कह रहा है, श्यामा ने कौन सी बात माँ से नहीं कही थी? श्यामा ने कौन सी बात माँ से नहीं कही थी? तो मैंने इसका आंसर अंडरलाइन कर दिया है। देखिए सबसे फर्स्ट लाइन में ऊपर लिखा हुआ है, किवाड़ केशव ने खोला था लेकिन श्यामा ने माँ से यह बात नहीं कही थी। तो यही बात नहीं कही थी। नंबर टू, किस बात का फैसला नहीं किया जा सकता था? तो श्यामा सिर्फ मोहब्बत के मारे चुप थी या इस कसूर में हिस्सेदार होने की वजह से इसका फैसला नहीं किया जा सकता था। श्यामा ने केशव को किस बात की सूचना दी? तो संयोग से उसकी नज़र नीचे गई और वह उल्टे पांव दौड़ती हुई कमरे में जाकर बोली, भैया अंडे तो नीचे पड़े हैं, बच्चे उड़ गए। इसी बात की सूचना दी थी। अब है मुहावरा, उल्टे पांव दौड़ना का अर्थ लिखिए। तो उल्टे पांव दौड़ना का अर्थ होता है कहीं पहुंचने के बाद वापस पूर्व की पूर्व स्थान की ओर जाना। यानी मान लो कि आप अपने घर से बाहर गए हो और तुरंत भागकर घर में वापस आ गए, तो उसको बोलेंगे उल्टे पांव दौड़ना।
बात आई समझ में? ये मुहावरे का अर्थ है। फिर है पाठांश से चुनकर दो उर्दू शब्द लिखिए। इसमें बहुत सारे उर्दू शब्द भी आए हैं, जैसे कि हिफाजत, कसूर, मोहब्बत। तो इनमें से दो लिखने का बोला है तो मैंने लिख दिया यहाँ पे मोहब्बत और कसूर, ये दोनों ही लिखे हुए हैं। आपको भी इसको वैसे ही करना है जैसे मैंने किया है। Question one, two and three के आंसर को तो आपको अंडरलाइन कर देना है पर्पल वाले बॉक्स में से, और फोर और फाइव वाले का आंसर आपको पेंसिल से जैसे मैंने बुक में लिखा है वैसे आपको भी लिख देना है। लेकिन इसको याद ज़रूर करना है क्योंकि ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है और हो सकता है कि आपके हाफ ईयरली एग्जाम में या एनुअल एग्जाम में ये वाला पैसेज आपको दिया जाए कि बहुत इंपॉर्टेंट लग रहा है मुझे, तो आप भी देख लीजिएगा। अब देखिए, पाठ में से प्रत्येक के पांच पांच उदाहरण ढूंढकर लिखिए। प्रत्येक के पांच पांच उदाहरण यानी कि व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा। व्यक्तिवाचक संज्ञा वो होती है जिसमें किसी के नाम का बोध हो, यानी किसी का नाम लिया जाए स्पेशली। जातिवाचक वो होती है जिसमें किसी का नाम नहीं, उसको कॉमनली बोला जाए, और भाववाचक वो जिसमें किसी का भाव झलकता हो। ये तीनों ही संज्ञा के भेद हैं, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक। व्यक्तिवाचक संज्ञा में है केशव, श्यामा, टोकरी, प्याली, धोती। केशव, श्यामा, ये दोनों नाम है, टोकरी भी नाम है, प्याली भी नाम है और धोती भी नाम है। अब जातिवाचक में चिड़ा, यानी कोई भी चिड़ा हो सकता है, चिड़िया, भाई, बहन और किवाड़। फिर भाववाचक में जिज्ञासा, ये एक भावना है, मोहब्बत, अफसोस, जोश, और एक इसमें लिखना मैं भूल गई हूँ तो मैं आपको बता देती हूँ। आप यहाँ लिख देंगे डर, क्या लिखेंगे? डर। ये भी था इसमें, इसी चैप्टर में, तो हम यहाँ लिख देंगे ड र। ये फिफ्थ वाला जो इसका खाली है ना, इसमें आप लिखेंगे डर। उसके बाद है नीचे दिए गए शब्दों का वर्ण विच्छेद कीजिए। ये बहुत ही इजी है और बहुत ही इंटरेस्टिंग भी है, लेकिन इसको समझना थोड़ा आपके लिए टफ होगा क्योंकि शायद आपने नहीं किया होगा। और ये आपका जो है वो संस्कृत में भी आता है, तो एक बार देखेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छा लगेगा और पता भी चलेगा। देखो कार्निश को कैसे लिखा है, क, फिर क के साथ आ की मात्रा है तो आ, र, न, ई, स, अ, कार्निस। क्या बना? कार्निस। फिर है आहिस्ता, ये मैंने बनाया है, फर्स्ट वाला तो बना हुआ ही था इसमें, आहिस्ता। तो आ, ह, ह के ई की मात्रा तो ई, छोटी ई है तो छोटी ई, स आधा है तो आधा, फिर त पूरा है तो भी आधा, फिर उसके साथ आ की मात्रा, आहिस्ता। फिर मारूंगा तो म के साथ आ की मात्रा मा, र के साथ ऊ और ऊपर चंद्र बिंदु, ग के साथ आ, मारूंगा। सत्यानाश, स अ त य आ, न आ ना और श अ श, सत्यानाश। फिर है नीचे दिए गए भाववाचक संज्ञा शब्दों से विशेषण बनाइए। ये ऊपर आपको जो ब्लू कलर के बॉक्स में दिख रहा है वो क्या है देखिए। शब्द से व्यंजन, शब्द के व्यंजन और स्वर्ण वर्णों को अलग अलग करके लिखना क्या कहलाता है? वर्ण विच्छेद। यानी अगर आपसे पूछा जाए कि वर्ण विच्छेद किसे कहते हैं तो आप बोलेंगे शब्द के व्यंजन और स्वर वर्णों को अलग अलग करके लिखा जाए तो उसे वर्ण विच्छेद कहेंगे। नीचे दिए गए भाववाचक संज्ञा शब्दों से विशेषण बनाइए। तो गर्व से बनेगा गर्वित, गरीबी से गरीब, डर का डरपोक, जिज्ञासा का जिज्ञासु, प्यास का प्यासा और गंदगी का गंदा। फिर है निम्नलिखित मुहावरों के अर्थ बताइए। शुद्ध न रहना तो होश में न रहना, आँख लग जाना यानी झपकी आना, चटनी बना डालना यानी मार डालना, चेहरे का रंग उड़ना यानी निराश होना, भीगी बिल्ली बनना यानी डर जाना। तो ये आपके चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अगला जो वीडियो होगा हमारा, उसमें आपका नया चैप्टर होगा, जिसका नेम है वे दिन। तो तैयार रहिएगा। Thank you.